बिग बॉस से निकलते ही शालीन भनोट ने अपनी पत्नी दलजीत कौर की दूसरी शादी पर बहुत बड़ा बयान दे दिया है। जब शालीन बिग बॉस के घर में थे तो उसी समय उनकी एक्स वाइफ दलजीत कौर ने बिजनेसमैन निखिल पटेल से सगाई रचा ली थी। अब मार्च में दोनों शादी करने जा रहे हैं। दलजीत शादी के बाद विदेश में शिफ्ट होने की तैयारी कर चुकी हैं। दलजीत और शालीन का एक बेटा भी है जो अपनी मां के साथ ही बाहर शिफ्ट हो रहा है। अब शालीन भनोट ने ई टाइम्स से बातचीत में दलजीत की दूसरी शादी और उनकी जिंदगी के बारे में बात की है। शालीन ने कहा, मुझे अभी उनसे मिलना और बात करना बाकी है। मैं उनके लिए बहुत खुश हूँ। भगवान उन्हें आशीर्वाद दे, भगवान उन्हें वो सारी खुशियाँ दे जो वो डिजर्व करती हैं। लोगों का मूव ऑन करना नॉर्मल है और उन्हें भी ज़िंदगी को दूसरा चांस देना चाहिए। कुछ एडजस्टमेंट करने की ज़रूरत है और ये ठीक है। इधर शालीन को बिग बॉस के घर से निकले हुए चार पाँच दिन बीत चुके हैं, लेकिन वो दलजीत से बात करने की हिम्मत नहीं जुटा सके हैं। दलजीत ने खुद खुलासा किया है कि उनके पास शालीन का अब तक कोई कॉल या मैसेज नहीं आया है। शालीन और दलजीत की शादी साल दो हज़ार नौ में हुई थी, लेकिन थोड़े समय बाद ही दोनों के बीच तकरार की खबरें आने लगी थीं। ये लड़ाइयां इतनी बढ़ गईं कि आखिरकार साल दो हज़ार तेरह में दोनों ने अपनी राहें अलग कर ली थीं और फिर साल दो हज़ार पंद्रह में उनका तलाक हो गया। तब दलजीत कौर ने शालीन भनोट पर घरेलू हिंसा, दहेज और यहां तक कि जान से मारने तक का आरोप लगाया था। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक दोनों के बीच लंबी कानूनी लड़ाई चली थी, लेकिन बॉम्बे हाई कोर्ट ने बाद में शालीन को क्लीन चिट दे दी। उन पर लगे सारे आरोपों को खारिज कर दिया गया। इसके बाद दलजीत ने एक इंटरव्यू में कहा था कि शालीन ने इस मामले को खत्म करने के लिए पैसे दिए थे, लेकिन जब पिछले दिनों शालीन बिग बॉस के घर में थे तो दलजीत ने लोगों से उन्हें वोट करने की अपील की थी। अब दलजीत हमेशा के लिए भारत छोड़कर जा रही हैं। अब देखते हैं कि क्या शालीन दलजीत से आखिरी बार मिलने की हिम्मत जुटा पाते हैं या नहीं। आप क्या कहेंगे इस पर? अपनी राय हमें कमेंट में दीजिए और ज़्यादा ऐसी अपडेट्स के लिए Bollywood Pe Charcha को सब्सक्राइब कीजिए।